हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। कानपुर यूनिवर्सिटी का नया वीडियो मैं लेकर आ चुका हूं। जो भी छात्र इंतज़ार कर रहे थे काफ़ी लंबे टाइम से, उनका इंतज़ार यहां पर ख़त्म हो चुका है। बिल्कुल अगर आप कानपुर यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, regular private E X form back paper form का इंतज़ार काफ़ी दिनों से कर रहे थे, तो बिल्कुल यहाँ पर इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। मैंने आपको पहले ही वीडियो बना के बताया था कि आपको जो फॉर्म है वो कब तक आने की संभावना है। तो फाइनली कानपुर यूनिवर्सिटी ने जो रेगुलर प्राइवेट ई एक्स और बैक पेपर के फॉर्म है उसका लिंक एक्टिवेट कर दिया है। सभी फॉर्म आ गए हैं। वार्षिक सभी छात्र यहाँ पर ध्यान दें, ऐसे भरे फॉर्म स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को एक सेकंड का भी स्किप मत करना। B A B S C B com M A M S C M com जो भी छात्र हैं सभी इस वीडियो को ध्यान से देखना। अगर आप कानपुर यूनिवर्सिटी या लखनऊ यूनिवर्सिटी या किसी यूपी फ्री टैबलेट स्मार्टफोन या यूपी scholarship की जो भी अपडेट पाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप सही चैनल पर पहुंचे हैं। आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि इतनी मेहनत से आप सभी के लिए वीडियो बनाता हूं तो आपका फ़र्ज बनता है चैनल को सब्सक्राइब करना। जो भी अपडेट आएंगी सारी अपडेट आपको इस चैनल पर मिलेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर Click करके ऑल पर Click कर लेना। इससे जो क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी। आप कोई भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे, कोई भी जानकारी मिस नहीं होगी। जो भी एग्जाम से रिलेटेड आएगी, जो भी जानकारी होगी आप उसको मिस नहीं कर पाएंगे। टाइम से आपको जानकारी मिलती जाएगी। तो यहाँ पर जो अपडेट आई है, नोटिस आई है, उसके अकॉर्डिंग पूरी जानकारी आपको पहले रीड करके बता देता हूँ। उसके बाद आपको बताऊंगा कहाँ से फॉर्म को भरना है। लिंक भी एक्टिवेट हो चुका है, तो ज़्यादा आपको नहीं बोर करता हूँ, सीधा वीडियो के टॉपिक पर आता हूँ। टेलीग्राम से अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा, वहाँ पर भी आपको जो भी अपडेट होती हैं सबसे पहले मिल जाती हैं। तो चलिए हम वेबसाइट की ओर चलते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, ये कानपुर यूनिवर्सिटी का नोटिस का ऑफिशियल लेटर पैड है। यहाँ पर जो भी नोटिस आती हैं बिल्कुल सही और सटीक आती हैं। जैसे कि ये नोटिस है जो मैंने इस पर वीडियो बना दिया है। अभी जो नोटिस आई है एग्जाम सबमिशन एंड जो भी यहाँ पर रेगुलर यूजी पीजी के छात्र हैं, regular private E X back paper के एनुअल स्टूडेंट हैं, उनकी जो नोटिस है आप लोग यहाँ पर देखेंगे। मैं इस पर Click करता हूँ तो ये नोटिस यहाँ पर डाउनलोड होकर आ चुकी है, यहाँ पर ये ओपन हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर मैं अच्छे से समझा देता हूँ कि इस नोटिस का कहने का क्या मतलब है। यहाँ पर देखेंगे कि सबसे पहले तो आपको मैं डेट दिखा देता हूँ, ग्यारह एक दो हज़ार चौबीस को ये नोटिस आई है। डेट पे आप लोगों को ध्यान मत देना क्योंकि डेट एक दो दिन की आगे पीछे की रहती है। लेकिन यहाँ पर देखेंगे कि सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस की स्नातक एवं परास्नातक मुख्य वार्षिक परीक्षा। अब आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देना है कि वार्षिक परीक्षा की मैं बात कर रहा हूँ, एनुअल एग्जाम की बात कर रहा हूँ, जो आप लोगों को जैसे कि अभी सेमेस्टर लागू हो चुका है तो जो भी पिछले साल में जो जिनका कंप्लीट नहीं हुआ है वार्षिक वाले छात्र, वो सभी को ध्यान देना है कि वार्षिक परीक्षा के संस्थागत यानी कि रेगुलर व व्यक्तिगत यानी कि प्राइवेट, यहाँ पर आपको ध्यान देना वरना आप बाद में पूछते रह जाओगे। संस्थागत व व्यक्तिगत छात्र छात्राओं के परीक्षा फॉर्म सबमिशन एवं शुल्क जमा किए जाने के संबंध में यहाँ पर नोटिस जारी की गई है। यहाँ पर देखेंगे कि अवगत कराना है कि सत्र 2023-24 की स्नातक एवं परास्नातक पाठ्यक्रमों की मुख्य वार्षिक परीक्षा जो संपन्न कराई जानी है, जिसके संबंध में संस्थागत, व्यक्तिगत यानी कि प्राइवेट, भूतपूर्व ई एक्स फॉर्म वाले छात्र एवं बैक पेपर के छात्र छात्राओं हेतु ऑनलाइन फॉर्म सबमिशन एवं शुल्क जमा किए जाने की अंतिम तिथि नियमानुसार निर्धारित की जाती है। अब यहाँ पर आपको डेट वगैरह सभी को अच्छे से देख लेना है और इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना है, बाद में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। वैसे ये जो पीडीएफ है इसको मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा, आसानी से आप लोग वहां से डाउनलोड कर लेना। यहाँ पर जैसे कि बताया गया है कि स्नातक द्वितीय वर्ष यानी कि अगर आप स्नातक द्वितीय वर्ष में थे और आप फेल हो गए थे या आपकी बैक लग गई थी या आप ई ई एक्स फॉर्म डालना चाहते थे तो उसका देख सकते हैं केवल भूतपूर्व यानी कि यहाँ पर देखेंगे भूतपूर्व बैक पेपर के छात्र छात्राएँ यहाँ पर जो है फॉर्म को भर सकते हैं। उसके साथ स्नातक तृतीय वर्ष के जो छात्र हैं, संस्थागत, व्यक्तिगत, भूतपूर्व बैक पेपर के जो छात्र हैं, अगर आप तृतीय वर्ष के छात्र हैं और आप फेल हो गए थे, ई एक्स आपका आप भरना चाहते हैं या बैक पेपर आप भरना चाहते हैं तो वो फॉर्म आप भर सकते हैं। उसके साथ परास्नातक के जो प्रथम वर्ष के छात्र हैं, उसके साथ जो द्वितीय वर्ष के छात्र हैं, वो सारा कुछ आप अपना फॉर्म को भर सकते हैं। और उसकी जो लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है ऑनलाइन सबमिशन एवं परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि जो रखी गई है इकतीस एक दो हज़ार चौबीस रखी गई है, यानी कि काफ़ी टाइम आपके पास अभी है, तो आप जल्दी से फॉर्म को भर दीजिएगा। तो ये सारी जानकारी तो मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए अब आपको वेबसाइट पर लेकर चलते हैं, बताते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है, कहाँ पर आपको जाना है। तो इतनी जानकारी आप लोगों ने ले लिया है तो इस बात पे एक लाइक तो इस वीडियो पर बनता है, और चैनल को जो लो-, लोग भाई साहब ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे भी आने वाली जो भी वीडियो की नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आपको मिल जाए। तो यहाँ पर इतना तो आप लोगों ने समझ लिया। अब यहाँ पर आपको आ जाना है, होम पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर आएंगे, ये कानपुर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है। एक आपको मैं तरीका बता देता हूँ, अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं, और अगर आप नहीं कर पाते हैं तो मैं टेलीग्राम पे आपको दे दूंगा। टेलीग्राम की आईडी है myhelpshivam, तो आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो ये आईडी आ जाएगी। या आप जो वीडियो देख रहे हैं, वीडियो के जैसे ही आप टाइटल पर क्लिक करेंगे, बगल में आप देख सकते हैं तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। वहाँ पर मैंने आपको लिंक दिया हुआ है डायरेक्ट टेलीग्राम का, तो वहाँ से ज्वाइन कर लेना। और डायरेक्ट आपको फॉर्म भरने का जो लिंक है वहाँ पर मैं दे दूंगा, आप आसानी से फॉर्म को भर सकते हैं। वैसे मैं यहाँ पर एक जो तरीका आपको बता देता हूँ कहाँ से आपको फॉर्म को भरना है। यहाँ पर आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर देखेंगे इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टूडेंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, एग्जामिनेशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे दिया गया है कि एनुअल एग्जाम फॉर्म सबमिशन, आपको इस पर क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप इस पर Click करते हैं आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं online application for annual E X से, अगर आप ई एक्स के फॉर्म है तो यहाँ से फॉर्म भरेंगे। Online application for private exam, अगर आप प्राइवेट छात्र हैं तो यहाँ से भरेंगे। Online application for back paper regular private अगर आप हैं तो यहाँ से भरेंगे। जैसे कि यहाँ पर बैक पेपर में Click करता हूँ, उसके साथ एग्जाम नेम पर जाएंगे, एनुअल एग्जाम, यहाँ पर एनुअल एग्जाम 2024 सेलेक्ट करेंगे। उसके साथ ही यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आपका बैक पेपर है, रेगुलर है या बैक पेपर प्राइवेट है, आपका जो भी है वो आप लोगों को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैं बैक पेपर सेलेक्ट करता हूँ। बैक पेपर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आना है, कोर्स नेम में जाना है, जो भी आपका कोर्स है सेलेक्ट करेंगे। उसके साथ यहाँ पर आपका जो पार्ट है वो आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी है आपका सेलेक्ट कर लेंगे। उसके साथ यहाँ पर जो ईयर है, पिछला ईयर है वो सेलेक्ट करेंगे, रोल नंबर डालेंगे। उसके साथ यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे। मोबाइल नंबर पर आपके ओटीपी आएगा। ओटीपी भरकर जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पर Click करते हैं आपके सामने पूरा फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। फॉर्म ओपन होने के बाद आप बस आपको वहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस आपका जो भी विषय में आप बैक है आप उसको भरना चाहते हैं, बस उसी विषय के आगे आपका एक बॉक्स बना आएगा, उसको टिक करेंगे। उसके बाद टिक करने के बाद सबमिट करेंगे, पेमेंट करेंगे, जो भी वहाँ पर पेमेंट आएगी पेमेंट आपको ऑनलाइन कर देना। उसके बाद आपका जो फॉर्म है वो भरकर कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप भर सकते हैं तो आसानी से जो मैंने तरीका बताया है आप आसानी से भर सकते हैं, या किसी भी साइबर कैफ़े में जाकर आसानी से आप लोग भरवा सकते हैं। और इस पेज का जो पीडीएफ है डायरेक्ट आपको इस पेज का, जैसे कि इस पेज का पीडीएफ आपको डायरेक्ट मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, टेलीग्राम से आप लोग डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मिलते हैं किसी फिर नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।